Hello everyone, welcome to the exam time. So भाइयों, आज हम लोग बात करने वाले हैं ACCOUNTING के बारे में। जो भी बच्चे CUET PG M.Com देने वाले हैं इस साल, उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। स्टूडेंट्स मेरे से व्हाट्सएप पे बोल भी रहे थे कि भैया ACCOUNTING के लिए कैसे प्रिपेयर करें, ACCOUNTING और कॉस्ट ACCOUNTING, क्योंकि इसमें उन्हें दिक्कत आ रही है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ACCOUNTING के बारे में और इसके बाद वाली वीडियो में आ, मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कॉस्ट ACCOUNTING के बारे में। और ये जो मास्टर स्ट्रैटेजी वीडियोस है, इस पे मैंने मार्केटिंग के लिए भी बना रखा है वीडियो, माइक्रो इको के लिए बना रखा है और एक आध सब्जेक्ट के लिए बना रखा है। तो तुम्हें अगर वो देखना है, मैं क्या डिस्कस करता हूं ऐसे वीडियोस में, स्ट्रैटेजीज डिस्कस करता हूं, PYQ Analysis दिखाता हूं उस पूरे यूनिट का, कि जैसे फॉर एग्जांपल ACCOUNTING है तो ACCOUNTING के क्वेश्चंस कहां कहां से बन रहे हैं, न्यूमेरिकल बन रहे हैं, थ्योरी बन रहे हैं, किस चैप्टर से स्पेसिफिकली बन रहे हैं क्वेश्चंस, कितने बन रहे हैं, ये सब पे हम लोग चर्चा करते हैं, कितने कैसे क्वेश्चन के टाइप्स आ रहे हैं, ठीक है। तो इस पे मैंने बना रखा है मार्केटिंग के लिए, माइक्रो इको के लिए और एक और कोई सब्जेक्ट है, उस पे जाके तुम चाहो तो हमारा जो प्लेलिस्ट सेक्शन है चैनल पे, उसमें तुम्हें ये वीडियो देखने को मिल जाएगा। तो आज जो हमारा वीडियो होने वाला है वो ACCOUNTING टॉपिक के लिए होने वाला है। हम लोग इसमें बात करेंगे किसके बारे में, ACCOUNTING के बारे में बात करेंगे। सो अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो, मुझे पहली बार देख रहे हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करो और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करो, सो that उन्हें भी मदद मिल पाए, उनकी भी प्रिपरेशन आसान बन पाए। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूंगा, ExamTym ने कंप्लीट बैच लॉन्च कर दिया है, foundation batch for the M.Com entrance preparation. आप चाहो तो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, जिसके अंदर आपको ये ये फीचर्स मिल जाएंगे, live plus recorded classes, PDF notes, previous year papers, test series, doubt solving and WhatsApp group. बहुत ही बेहतरीन कोर्स है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ऑलरेडी ज्वाइन कर रखा है, तो आप चाहो तो आप भी ज्वाइन कर सकते हो, अपनी प्रिपरेशन जर्नी को काफी आसान बना सकते हो। अफोर्डेबल प्राइस पे ये कोर्स अवेलेबल है। इस फीचर पे कोई भी अभी कोचिंग इंस्टीट्यूट इस अफोर्डेबल प्राइस पे इतने फीचर्स आपको प्रोवाइड नहीं करेगी, ठीक है। साथ ही साथ आप चाहो तो बुक्स भी परचेज कर सकते हो, बुक्स भी अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है। डीपीपीज भी ExamTym APP पे अवेलेबल है। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आप हमारे चैनल्स को भी ज्वाइन कर सकते हो और फ्री M.Com entrance group को भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। सो आज का जो वीडियो होने वाला है उसकी ओवरव्यू की बात करें तो syllabus discussion, previous year question paper, questions pattern, useful tips and resources की बात करेंगे हम लोग। सबसे पहले अगर मैं आपको सिलेबस दिखाऊं तो सिलेबस काफी छोटा रखा गया है तुम्हारे लिए। यहाँ पे सबसे पहले बोला गया ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन, जिसके अंदर तुम्हें ACCOUNTING स्टैंडर्ड्स के बारे में पढ़ना है, AS as well as Ind AS दोनों के बारे में पढ़ोगे। फिर आ जाओ तुम पार्टनरशिप में, जिसमें एडमिशन, रिटायरमेंट, डेथ, गुडविल के बारे में मेंशन नहीं किया, लेकिन गुडविल भी हम पढ़ते हुए चलेंगे। डिसोल्यूशन के बारे में बात करना है हमें, डेथ के बारे में हमें पढ़ना है। फिर absorption, amalgamation and reconstruction of company की बात करेंगे, एज वेल एज लिक्विडेशन की भी बात करेंगे और कैसे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया जाता है उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। हायर परचेज, इंसॉल्वेंसी और रॉयल्टीज की बात होगी। तीन अलग अलग चैप्टर्स यहां देख सकते हो, hire purchase, instalment first, royalties account and insolvency. इन तीन अलग अलग चैप्टर्स पे हमें चर्चा करना है। फिर उसके बाद ब्रांच अकाउंट, वोएज अकाउंट और accounts for empties and package, insurance claim of the loss and stock and profit Stock and loss of profit, इस पे बात करेंगे। तो जनरली ये सारे चैप्टर्स नहीं पूछे जाते हमारे, accounts for empty and package, voyage account, branch पूछा जाता है। तो सिलेबस कुछ ऐसा रखा गया है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि तुम्हारे सिलेबस में तो कहीं नहीं गई हैं, कहीं पे नहीं लिखी गई हैं, बताई गई हैं, लेकिन तुम्हारे एग्जाम में पूछा जाता है। अभी 2024 का तो मैं PYQ दिखाऊंगा, तुम खुद समझ जाओगे। PYQ Analysis मैं तुम्हारे सामने प्रेजेंट करने जा रहा हूं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो और इसकी पीडीएफ मैं टेलीग्राम ग्रुप में भी भेज दूंगा। सबसे पहले अगर बात करें यहाँ पे तुम 2024 की अगर बात करोगे तो यहाँ पे मैंने टोटल 9 Topics मेंशन कर रखे हैं जो कि इन 3 साल में आए हैं, ठीक है। 2024, 23 और 22, 3 साल। CUET जब से होना स्टार्ट हुआ, उससे पहले CUCET हुआ करता था, आ, मैं उसके भी पेपर्स भेज दूंगा तुम्हें, देख लेना। लेकिन मैंने यहाँ पे फिलहाल 3 CUET के कवर किया है 2024, 23, 22 को। तो अगर मैं बात करूं सबसे पहले 2024 में, तो यहाँ पे जैसे मैंने तुम्हारे सामने यहाँ पे Topics लिख रखे हैं, अब मैंने अपने पास डायरी में सबके डिटेल एक्सप्लेनेशन लिख रखे हैं इस जगह पे, तो ये मैं तुम्हें यहाँ पे बताने वाला हूं। यहाँ पे तुम क्लियरली देख पा रहे होगे, मतलब नहीं विजिबल होगा मुझे पता है। चलो देखो, सबसे पहले अगर मैं तुमसे यहाँ पे बात करूं 2024 में, तो तुम्हारा यहाँ पे एएस और इंड एएस से दो क्वेश्चन रहा है। अगर स्पेसिफिकली बात करें एएस से, ACCOUNTING स्टैंडर्ड से थ्योरी ही क्वेश्चन रहा है, तुमसे थ्योरी पूछा गया था। और उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन था उसमें तुमसे पूछ लिया गया था, एएस ही था, इंड एएस नहीं था वो, उसमें तुमसे पूछ लिया गया था, एक मैच लिस्ट टाइप का दे दिया गया था, आ, उसमें जिसमें ACCOUNTING, कुछ ACCOUNTING प्रिंसिपल्स भी मेंशन थे और एएस भी मेंशन था हमारा, ठीक है। इसके बाद अगर मैं तुम्हें बताऊं, हमारा इसके ब्रांच ACCOUNTING में मेथड से क्वेश्चन पूछा गया है, मेथड्स ऑफ ब्रांच ACCOUNTING थे, कौन सा सूटेबल मेथड होगा वो पूछ लिया गया है यहाँ पे। नेक्स्ट यहाँ पे तुम देखोगे रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर से क्वेश्चन पूछा गया, सिलेबस में कहीं भी मेंशन नहीं है। रेक्टिफिकेशन एरर में टाइप्स ऑफ एरर एक टॉपिक है जिसके अंदर आता है क्लरिकल एरर, उस टॉपिक से क्वेश्चन तुम्हें यहाँ पे देखने को मिला। तो ये चीज यहाँ पे थोड़ा सा अलग हो गया, हमारी हमारे सिलेबस के बाहर हमें चीज देखने को मिल गया। लेकिन एनटीए यहाँ पे कहेगा हमने यहाँ पे मेंशन कर रखा ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन, तो ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन के अंदर सारी चीजें आ जाती हैं, चाहे आप डबल एंट्री सिस्टम की बात कर लो, जर्नल की बात कर लो, लेजर की बात कर लो, कैश की बात, आ, आ, हमारा जितना भी रेक्टिफिकेशन है, सब्सिडरी बुक्स हैं, वो सारी चीजें वो कहेगा हमने तो इसमें कवर कर रखा है, ट्रायल बैलेंस वगैरह भी। तो हम बहाना नहीं दे सकते हैं, बहाना देंगे तो उनके पास सॉलिड रिप्लाई भी है। तो ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन में वो सारी चीजें आ जाती हैं, ठीक है। तो 2024 में टोटल हमारे अकाउंट्स में 4 क्वेश्चन देखने को मिले थे और बाकी ये सारे Topics से हमारे क्वेश्चंस नहीं आए। अब चलो 2023 में चलते हैं। पहला डबल एंट्री सिस्टम से एक क्वेश्चन हमें देखने को मिला जिसमें क्या पूछा गया कि आप करंट सीक्वेंस बताओ कि हमारे जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस होते हैं वो हम कैसे रिकॉर्ड करते हैं, उसका करेक्ट सीक्वेंस बताओ। तो डबल एंट्री सिस्टम का एक क्वेश्चन आ गया सर, और ये भी आपके ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन के अंदर ही आता है ये टॉपिक ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन। बच्चे सोचते हैं ACCOUNTING एंड इंट्रोडक्शन में क्या होगा, सर बहुत से बहुत ACCOUNTING के बारे में थोड़ा सा हिस्ट्री होगा, ACCOUNTING प्रिंसिपल्स होगा, यही सब चीजें होंगी, लेकिन इसमें एनटीए ने हर एक चीज को कवर अप किया है। तो ये जो रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर है, डबल एंट्री सिस्टम है, प्रिंसिपल्स मैंने मेंशन नहीं किए, लेकिन ये जो एएस वाला है ना, इसमें तुम्हारा 2024 में एक प्रिंसिपल से भी क्वेश्चन मिक्सअप था, तो ये चीज याद रख लेना। अब आ जाओ तुम इंड एएस, 2023 में इंड एएस का मैच लिस्ट पूछा गया, याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। मैच लिस्ट था या एग्जैक्ट मुझे याद नहीं, लेकिन इंड एएस से क्वेश्चन था, मैंने यहाँ पे नोट कर रखा है। अब उसके बाद PSR, profit sharing ratio calculate करने का एक न्यूमेरिकल यहाँ पे हमें पार्टनरशिप से देखने को मिला है 2023 में, ठीक है। अब फाइनेंशियल स्टेटमेंट में आ जाओ तो तुमसे पूछा गया 2013 के अकॉर्डिंग करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा, जो हमारे इंफॉर्मेशंस होते हैं, फाइनेंशियल डेटाज होते हैं, उसको करेक्ट सीक्वेंस क्या होगा बैलेंस शीट में प्रेजेंट करने का, ये तुमसे क्वेश्चन पूछा गया 2023 में, ठीक है। तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से ये क्वेश्चन तुम्हारा रहा। अब अगर बात करें 2022 की, तो यहां पे से यहां तक कोई क्वेश्चंस नहीं, ना ही डबल एंट्री से, एएस से, रेक्टिफिकेशन से नहीं। पार्टनरशिप से एक थ्योरी क्वेश्चन पूछ लिया गया, एडमिशन ऑफ पार्टनर से हमारा। अब रेशियो एनालिसिस से तुम्हारे दो क्वेश्चंस देखने को मिले, जिसमें से एक थ्योरी क्वेश्चन है और एक क्या है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन है। फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट से क्या क्वेश्चन पूछा है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट से दो क्वेश्चन पूछा है तुम्हारा, बता देता हूं सेम। एक सिंपली पूछ लिया फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कैरेक्टरिस्टिक्स, और दूसरा क्या पूछा कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट का क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। सिंपली एक पूछा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का कैरेक्टरिस्टिक्स, दूसरा पूछा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का क्वालिटेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ। ठीक है सर, क्लियर है। उसके बाद हायर परचेज से, हायर परचेज में इंस्टॉलमेंट सिस्टम की बात कर ली गई कि हायर परचेज और इंस्टॉलमेंट सिस्टम में क्या डिफरेंस है बेसिकली, उससे एक क्वेश्चन बना दिया तुम्हारे लिए। और लास्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी ACCOUNTING से एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। पार्टनरशिप यहां वाला जो था इसमें एडमिशन ऑफ पार्टनर का क्वेश्चन था। तो 2022 में देखोगे तो सर टोटल कितने क्वेश्चन बने, सर टोटल 7 क्वेश्चन बने थे। 2023 में सर कितने बने, तो सर दो हज़ार बाईस तेईस में 4 बने और 2024 में भी 4 बने। तो ACCOUNTING का पैटर्न तुम समझ पा रहे होगे 4 से 7 के बीच में लाई कर रहा है इन 3 साल को अगर हम लोग फोकस करते हुए चले तो। अब ये एनालिसिस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जनरली कोई करके नहीं देता है। यूट्यूब पे मैंने ये सीरीज स्टार्ट किया है जिसमें हर यूनिट का मैं तुम्हें PYQ Analysis दे रहा हूं। बीच में स्टॉप कर दिया था मैंने 3 सब्जेक्ट का देके, लेकिन ये चौथा सब्जेक्ट है हमारा। इसके PYQ Analysis को ध्यान से देखो, बाकी के भी PYQ Analysis को कवर अप करो। अब अगर हम लोग बात करें कैसे क्वेश्चंस आते हैं सर, न्यूमेरिकल तो बहुत कम देखने को मिलते हैं, थ्योरी ही ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं। मैच लिस्ट पूछ लेगा, एजर्सन रीजन पूछ लेता है और सिंपल क्वेश्चंस भी तुमसे पूछे जाते हैं। यूजफुल टिप्स की अगर बात करूं तो अगर तुम कोर्स से जुड़े हुए हो, हमारे कोर्सेज से जुड़े हुए हो, तो अभी मैंने अकाउंट्स उसमें शुरू नहीं करवाया, मोस्ट प्रोबेबली नेक्स्ट वीक हमारा अकाउंट्स स्टार्ट होना है।
शॉर्ट नोट्स बनाओ जब तुम क्लासेस देख रहे हो, जितने भी कंसेप्ट्स हैं सबको याद करते चलो, क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो like match list, assertion reason और स्टेटमेंट बेस्ड को भी, न्यूमेरिकल को भी इंपॉर्टेंस देना है। ऐसा है कि अगर नहीं आ रहे हैं तो ऐसा नहीं कि छोड़ देना है, और सारे कंसेप्ट्स को एक प्रॉपर ड्यूरेशन में हमें रिवाइज करते हुए चलना है। Resources की बात करें, अगर तुम बिना किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट की मदद से प्रिपेयर कर रहे हो तो ग्रेड्स के बुक उठा सकते हो ग्रेजुएशन के, या फिर आईसीआई वगैरह का जो मटेरियल होता है ना वो सब भी देख सकते हो। अगर किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट से जुड़े हो तो उसके मटेरियल्स को भी गो थ्रू कर सकते हो, या फिर कोई भी बुक लाइक हमारा एमकॉम एंट्रेंस का जो बुक है इसके थ्रू भी तुम कर सकते हो। और अगर क्लासेस से जुड़ना चाहते हो तो क्लासेस में तो भाई डिटेल क्लासेस करवाई जाती हैं, पीडीएफ नोट्स भी दी जाती हैं, तो तुम्हें अदर कोई Resources की नीड नहीं होगी, तो वहां से भी तुम चाहो तो मदद ले सकते हो। अब बात आता है कि भैया ये बताओ, आपने बता दिया किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस आ रहे हैं, हमें करना कैसे Preparation है ये बताओ। सिंपल सी बात, कुछ छोड़ के मत जाओ, सारी चीजों को कवर अप करो। हाँ, ये वोएज वगैरह एमटी वगैरह को छोड़ना नहीं है, लास्ट प्रायोरिटी पे रखना है, कवर अप करते चलना है। इंट्रोडक्शन की मैंने बात की तो एक ओवरव्यू तुम जर्नल को दे देना, लेजर को, ठीक है, कैश स्टेटमेंट को, जितने भी होते हैं हमारे, ट्रायल बैलेंस हो गया, सब्सिडरी बुक्स हो गए हमारे, कैपिटल एंड एक्सपेंडिचर आइटम्स हो गए हमारे, ठीक है, डबल एंट्री सिस्टम्स, हिस्ट्री के बारे में, ACCOUNTING के हिस्ट्री के बारे में, इन सबको कवर अप कर लेना, ACCOUNTING स्टैंडर्ड्स को अच्छे से कवर अप करके जाओ, ठीक है। तो ऐसे करोगे, एक एक चीज को कवर अप करते चलना है, न्यूमेरिकल भी प्रैक्टिस करना है, ऐसा नहीं कि न्यूमेरिकल प्रैक्टिस नहीं करना है, न्यूमेरिकल छोड़ोगे तो दिक्कत तुम्हें ही होगी, बाय चांस पूछ लिया पच्चीस में तो फिर क्या करोगे। तो ये थी हमारी वीडियो, किसके लिए, ACCOUNTING के लिए वीडियो थी। इसमें हमने जाना कि कैसे ACCOUNTING के लिए हमें प्रिपेयर करना है। नेक्स्ट वीडियो तुम्हें किस टॉपिक पे चाहिए जरूर बताना कमेंट सेक्शन में। एंड करेंगे अपने आज के सेशन को। अगर तुम्हें कोर्सेज से जुड़ना है तो कोर्सेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बुक के भी परचेज लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तुम चाहो तो दोनों ही चीजें कर सकते हो। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में। अगर तुम्हारी कोई डाउट्स क्वेरीज होती हैं तो दिए गए नंबर पे तुम कॉल कर सकते हो। सो एंड करते हैं अपने आज की इस वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye and take care.